एक गाउं में रिया अपनी मा सुजाता के साथ रहती है रिया रंग रूप से काफी सुन्दर होती है केवल उसका कद कुछ जादा ही लंबा होता है इसलिए जब जब वो मुहले में जाये करती तब तब मुहले वाले उसका मजाग उड़ाये करते देखो बाई हमारे मुहले में रहने वाली इंसानी जिराफ आ गई वैसे रिया तुम्हारे घर के पंखे साफ करने के लिए तुम्हें स्टूल की जरुरत नहीं लगती होगी न क्यों और नहीं तो क्या लगता है ये पानी की जगध दिन रात कॉम प्लैन पीती है इसलिए ये इतनी लंबी है लंबो लिका कहीं की रिया को उन सभी मुहले वालों के तानों को सुनकर बहुत बुरा लगता है और वो घर आकर फूट फूट करोती है ना बेटी ना मत रो मेरी बच्ची लोगों का क्या है खुश तो लोग कहेंगे लोगों का तो कामी है कहना लेकिन मा हर कोई मुझे देखकर मेरी लंबी हाइट का बजाग उडाता है अब मैं जान बुच कर ऐसी हूँ क्या मैं लंबी हो तो इसमें मेरी क्या गलती है मा नहीं बेटी, इसमें तेरी कोई भी गलती नहीं है, तुचिंता मत कर। रिया काफी पैसे वाली होती है, लेकिन उसकी लंबी हाइट के चलते उससे कोई शादी करने के लिए भी तैयार नहीं था, इस वज़े से वो और जादा दुखी होती है, पिछले तीन दिनों में दस र इस दुन्या में सबसे जादा सुन्दर वही होता है, जिसका मन सुन्दर हो, समझी तू? समय के साथ सुजाता की मृत्ति हो जाती है और रब रिया अपने जीवन में पूरी तरह अकेली पड़ जाती है, फिर एक दिन उसके जीवन में एक हैंसम लड़का आता है, जिसका न की लड़कों की तरह मेरी हाइट से कोई प्रॉब्लम नहीं है? नहीं रिया, व्यक्ति के मन की अच्छाए उसे सुन्दर बनाती है, तन की अच्छाए नहीं, और अगर उस निजरिये से देखा जाए तो तुम्हारा मन तो एकदम खरा सोना है रिया? थैंक यू सो मच अंकि इस तरह अंकित और रिया दोनों शादी कर लेते हैं, लेकिन शादी के बाद एक रात अचानक से अंकित रिया को सर्प्राइस देने के लिए पहाड़ी इलाके में ले जाता है, अंकित यहां क्यों लाए हो तुम मुझे? ऐसा कौन सा सर्प्राइस देना है तुम्हें मुझ इला चाकू निकालता है और वो चाकू देख रिया डर जाती है, यह क्या अंकित? तुम यह चाकू क्यों लाए हो यहां पर? क्योंकि इस चाकू से मुझे तुम्हें जान से मारना है, और तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी, सारा पैसा मेरा हो जाएगा अब तुम्हारा इस दुनिया से जाने का वक्त आ गया है, और मेरा इस दुनिया में ऐश करने का वक्त तुम्हें क्या लगा, तुम जैसी लंबी लड़की से मैं प्यार करूँगा, अपनी हाइट देखियो तुमने, को तुम मिनार जितनी लंबी हो तुम, तुम जैसी बच्चुरत लड़की से कौन प्यार करेगा, मरने के लिए तैयार हो जाओ रिया अंकित रिया को चाकू से मार देता है और वहां से चला जाता है रिया की लाश वहीं पड़ी रहती है रात को जब उस पहाडी रास्ते से एक गरीब डाक्या गुजर रहा होता है तभी रिया को मरा हुआ देख वो डर जाता है ये क्या, ये लड़की तो मर चुकी है, इसका तो खून किया गया है, बाप रे बाप तभी उस डाकिया के सामने रिया अपने चुडैल वाले रूप में आती है अरे नहीं, इतनी लंबी चुडैल, तुम्हारा शरीर यहां है और तुम यहां चुडैल बन चुकी हो मुझे बख्श दो, मुझे यहां से जाने दो, मैंन感 रहीं है, मैं तो बस यहां से जा ही रहा था उतने में तुम्हें यहां देख लिया तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है डाक बाबु, क्योंकि मैं बेगुना लोगों के साथ कुझ गलत नहीं करूँगी लेकिन हाँ अगर तुमने गाउ में किसी को मेरे बारे में बताया तो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं छोड़ूगी ना बाबा ना मैं गाउ में किसी को भी तुम्हारे बारे में नहीं बताऊँगा बिल्कुल भी नहीं इतना कहकर वो डाकिया कापते हुए पैरों से फटा-फट साइकल चलाते हुए वहां से चला जाता है। रिया के मन में अब अपने बदले की आग जल रही थी। बहुत गलत किया है उसंकितने मेरे साथ। अब मैं पहले अपना बदला पूरा करूँगी और फिर इस गाउं के हर उस व्यक्ति को कड़ी से कड़ी सजा दूगी जो किसी की खामी का मजाग उड़ा कर उनका जीना दुश्वार कर देते हैं। अंकित अब रिया के पैसो से एशो आराम से भरा जीवन व्यतीत कर रहा होता है और वो एक महगे कलब में पार्टी कर रहा होता है। तुम पर मैंने इतना तूट विश्वास किया लेकिन तुमने मेरे साथ ही विश्वास घाद किया। अब मैं तुम्हे नहीं चोड़ूगी। उस वेटर के काले रंग का मजाग उड़ाते हो। और एक खुद की शकल देखिये कभी। शैतानी शक्तियों से अंकित के शरीर का सारा खुन पी जाती है और फिर उसे मार देती है। अब मुझे तुझे कामपर नहीं रखना है, इसले तु निकल जाए यहां से, गोल कप्पा कहीं का, लेकिन सिर्ड जी, अब मोटे क्यों दिमाग की धही कर रहा है, चल निकल यहां से, तुझे मैं फोटी कौडी भी नहीं देने वाला हूँ, हरिया भूशन को लात मार कर अप मुर्क लोग काले, मोटे, बॉने, लंबे और पता नहीं, कितने ही खामियों वाला लोगों का मजाग उड़ा कर उनके साथ गलत करते हो, लेके न बौर नहीं, क्योंकि अब इस गाओं में मैं हर उस बुरे इंसान को अपने साथ ले जाओंगी, नहीं नहीं, मुझे माफ कर लड़की का मजाग उड़ाते हुए देख लेती है, अरे देखो तो, ये बौनी आईए, जल्दी से सब अपने अपनी गर्दन नीचे की तरफ कर लो, वरना कोई इसे देखी नहीं पाएगा, हाँ हाँ, लेकिन ये बौनी यहाँ क्या कर रही है, इसे तो सरकस में काम करना बहुत पैसे कमाएगी है महाँ पर, हाँ, वो बौनी लड़की रोने लगती है, और रोते रोते अपने घर चली जाती है, फिर जब वो चिड़ाने वाली लड़कियां अपने घर जा रही होती है, तब ही उनके सामने रिया चुडैल आ जाती है, आँ, एक लंबी चुडैल हाँ, और आज ये लंबी चुडैल तुमारी मौद बनकर तुमारे सामने आई है, आज मैं किसी को भी नहीं बख्षूंगी, तुम सब ने बहुत बुरा किया है, मासूम लोगों को चिड़ाने से, उन्हें दुखी करके तुमें किस तरह की खुशी मिलती है, हमें माफ कर द अब तुम दोनों जाओ की चुडैल लोग के पिंचरे में, और वही पर हमेशा हमेशा के लिए कैद हो जाओगी, हाँ, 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 रिया उन दोनों को भी घसीटते हुए अपने साथ चुडैल लोग ले जाती है, और वहां के पिंचर पंडित जी अपने पास भभूत रखकर चुडएल लोक में जाते हैं और वहाँ जाने के बाद वो रिया चुडएल से कहते हैं लंबी चुडएल मैं जानता हूं कि तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ वो बहुत गलत हुआ लेकिन पंडित जी आप चले जाएए यहां से आप नहीं जानते कि जब कोई किसी के रंग या रूप का मजाक उड़ाता है तो उसे कैसा लगता है इसलिए मैंने इन सब नालाइक लोगों को पिंचरे में कैद कर रखा है अगर सब ने वादा कर दिया तो फिर मैं कभी गाउं में नहीं भटकूंगी लेकिन अगर मुझे पता चला कि किसी ने किसी को दुखी कर दिया है उसके रूपिया रंग से चिड़ा कर तो मैं गाउं में फिर से आओंगी इस तरह चुड़ैल उन सभी कैद किये हुए लोगों को बाहर कर देती है और सरपंच और पंडित सभी गाउंवासियों को एक दूसरे की इज़द करने का आदेश देते हैं जिसके बाद गाउं में कोई किसी का मजाक नहीं उडाता और सभी साथ में खुशी से रहते हैं और लंबी चुड़ैल रिया भी चुड़ैल लोक में ही रहते हैं